जो कभी दो वक्त की रोटी कमाने के लिए करता था मजदूरी, उसने कैसे खड़ा कर दिया इतना बड़ा साम्राज्य कि अब देता है हर वर्ष पाँच हजार करोड़ टैक्स। हम बताएँगे इसके पीछे की पूरी सच्चाई, जिसे जानकर आप भी जाएँगे चौक और खुद को नहीं पाएँगे बिना बोले रोक। कोई व्यक्ति विदेश से आए और कुछ साल इधर उधर की ठोकरें खाए, दो वक्त के निवाले का इंतजाम करने के लिए बहुत मशक्कत करना पड़ी, लेकिन वो देखते देखते इतना अमीर हो जाए कि तेरह सौ करोड़ से भी ज्यादा डोनेशन में दे दिया करे तो हैरान होना लाजमी है। आज की खबर भी कुछ ऐसी ही है, जो विदेश आया व्यक्ति सालों पहले चंद रुपए के लिए मोहताज रहता था, उसने इतना बड़ा साम्राज्य कैसे खड़ा कर दिया, बिना सोचे करोड़ों रुपए दान कर देता है। दरअसल चुनाव आयोग ने अभी हाल ही में 2018 में शुरू हुई चुनावी बॉन्ड स्कीम पर डेटा जारी किया है तो हड़कंप मच गया। ऐसा इसलिए क्योंकि इन चुनावी बॉन्ड के द्वारा पता चला है कि कई उद्योगपतियों ने राजनीतिक दलों को बेशुमार धन दान में दिया था। जारी इस लिस्ट में सबसे ऊपर फ्यूचर गेमिंग प्राइवेट लिमिटेड का नाम आता है। इसकी नींव वर्षों पहले Santiago Martin ने रखी थी, जो कि एक लॉटरी कंपनी है, जिस कंपनी ने राजनीतिक दलों को एक हजार तीन सौ अड़सठ करोड़ रुपए का डोनेशन दिया था। हम जिनकी बात कर रहे हैं उन मार्टिन को Lottery King भी कहा जाता है। ये Lottery King अपने बिजनेस के साथ राजनीतिक दलों में भी अच्छी खासी पेट बनाए हुए हैं, ताकि Lottery King को राजनीतिक संरक्षण मिलता रहे। अब ऐसे में आप भी समझ लीजिए कि आखिरकार Lottery King यानी Santiago Martin कौन है। Santiago Martin उन्नीस सौ इकसठ में जन्मे। अपनी युवावस्था का कुछ समय म्यांमार में दिहाड़ी मजदूरी के रूप में इन्होंने काम किया। उसके बाद उन्नीस सौ अस्सी के दशक में जब लॉटरी टिकटों का क्रेज बढ़ा तो वो भारत लौट आ गए और टाटाबाद में एक चाय की दुकान में काम करते हुए वो कोयम्बटूर में रहने लगे। बस इसी चाय की दुकान में काम करते हुए लॉटरी टिकट बेचने का काम भी मार्टिन ने शुरू कर दिया और यही टिकट का कारोबार आगे चल के मार्टिन की कामयाबी की सीढ़ी बन गया। सन उन्नीस सौ सतासी में जब मार्टिन की उम्र मात्र 26 साल थी तब मार्टिन ने पांच लॉटरी की दुकानें खोली। उसी साल उनकी शादी हो गई और फिर अगले ही साल यानी उन्नीस सौ अट्ठासी में मार्टिन ने टिकट छापने का काम शुरू कर दिया। कई ब्रांडों और ज्यादा प्राइस के साथ अपना लॉटरी व्यवसाय शुरू किया। जैसे जैसे कारोबार बढ़ा, मार्टिन चेन्नई में डेक्कन एजेंसीज, मदुरई में के ए एस शेखर और त्रिची में अपने भाई रामदास जैसे क्षेत्रीय खिलाड़ियों को टक्कर देने लगे। उन्नीस सौ नब्बे के दशक तक फ्यूचर ने खुद को तमिलनाडु में मार्केट डीलर के रूप में स्थापित कर नया कीर्तिमान स्थापित कर सभी को हैरानी में डाल दिया। इन मार्टिन की शानदार ग्रोथ में सबसे पहली बार अड़चन 2003 में आई, जब तत्कालीन मुख्यमंत्री जे जयललिता ने उन रिपोर्टों के आधार पर राज्य में लॉटरी व्यवसाय पर प्रतिबंध लगाने का फैसला ले लिया। ये मार्टिन 2000 के दशक तक उद्योग और राजनीतिक दलों के लिए बड़ी पहचान बन चुके थे। ये पहचान इसलिए थी क्योंकि मार्टिन राजनीतिक दलों को आर्थिक सहयोग दिया करते थे ताकि उनके व्यवसाय में कोई दिक्कत ना आए। लेकिन दो हज़ार तीन में वो दिक्कत आ गई जब जयललिता की सरकार ने लॉटरी पर प्रतिबंध की बात कही, लेकिन समय के साथ ये भी दिक्कत सही हो गई और मार्टिन का लॉटरी उद्योग फिर से चल निकला। लेकिन इन मार्टिन पर दो हज़ार दस में प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने उन पर दो हज़ार आठ में सिक्किम सरकार को धोखा देने और नौ सौ दस करोड़ रुपए का गैर कानूनी लाभ कमाने का आरोप लगाया।
मार्टिन तभी से केंद्रीय एजेंसी के रडार पर आ गए थे और इन्हीं सब के बाद मार्टिन ने राजनीतिक दलों से दूरी बनाना शुरू कर दी और केवल रियल स्टेट, शिक्षा और मीडिया में नए उद्योगों पर ध्यान देना शुरू कर दिया। ये मार्टिन 2002-3 में भारत में सबसे अधिक इंडिविजुअल टैक्स पेयर में से एक हुआ करते थे। उन्होंने और उनकी कंपनियों के समूह ने सामूहिक रूप से जुलाई 2017 से सितंबर 2023 तक जीएसटी के रूप में तेईस करोड़ यानी प्रतिवर्ष पाँच हज़ार करोड़ टैक्स का भुगतान मार्टिन ने किया है। Bureau report, PDN news.